कि जब लगे आपकों की दरिद्रता बहुत ज़्यादा है कि राया तक नहीं है मैं कैसे जाओं अंदार और शमी ने दोनों मिलकर भगवन शिव की अराधना करी और देवदी महादेव ने बर दे दिया सुनो शमी और सुनो मंदार यदि कोई भूल से भी आपकी पती आपका पुष्प मुझे समर्पित कर देगा सुनो मंदार सुनो शमी अगर कोई भूल से भी आपकी पती आपका पुष्प मुझे स मर्पित कर देगा उसे हज्जारो अश्मे ग्यग्य के इस नान का जो पुन होता है वो एक छण में प्राफ्ट हो हज्जारो अश्मे ग्यग्य का पुन है हज्जारो अश्मे ग्यग्य का पुन है एक छण में प्राफ्ट हो यह मंदार, यह शमी, हजारोश में ज्यग्य का पुर्ण एक साथ, शमी की पत्ती देखिए आप लोगों ने, जम के बोले जड़ा, देखिए, मंदार पुष्प भी देखा हुआ है, अब शमी की जो पत्ती होती है, उस शमी की पत्ती को भगवान देव अधिते महादेव पर चड़ाने का, शमी की पत्ती जो होती है, उस शमी की पत्ती को चड़ाने का एक नियम भी होता, तोड़ा सावधानी से सुनना इस नियम को, जो आपके जीवन को सार्थक बना सकता है, शमी की पत्त्ती को चड़ाने का एक नियम है, बड़ा सुन्दर नियम आपके जीवन मे तारने लाया है महाराज जब सारा शंगार मेरे देव दिद्य महादेव का हो जाए बहुत ध्यान से सुनना ये प्रसंग आया नहीं पहले आज अगर कुबरिश्वर भाबा की पावन धरा पर ये प्रसंग निकला है तो उसको ध्यान से सुनिए अगर पती शमी की जो पती होती है उस शमी की पती को कब कैसे और कहां चड़ाना चाहिए और शमी की पती का फल क्या होता है वो भी अपितन समझने उसको शमी की पती संपूर्ण इस्नान भगवान का हो जाए संपूर्ण इस्नान आप समझें उसको जैसे यह शिवलिंग है जलाधारी जल निकल कर जाने का इस्थान गणेश कार्थी के अशुक सुंदरी जलाधारी मतलब माता पार्वती जी का हस्त कमल शिवलिंग शिव का सुरू उपर जो जलाधारी लगी है उसमें से एक एक बून जो पानी नीचे गिर रहा है जो पानी नीचे गिर रहा है शिव जी की बेटियां जया विशहरा शामली बारी दवतली देव शिव जी की बेटियां अब जब देव दिव महादेव को समी का पत्ता चड़ाया जाता है कब चड़ाते हैं जब आपने संपूर्ण जलाधारी को हाथ से साप कर दिया हो शिवलिंग पर जल चड़ा दिया हो शिवलिंग का पूरा शंगार आपने कर दिया हो संपूर्ण शिंगार मेरे देव का लेपन अभीर गुलाल अक्षत बेलपत्र धतूरा जो भी तुम्हें चड़ाना है सब कुछ तुमने चड़ा दिया कि सारह संगार मेरे देव दिव महादेव का हो गया तब शमी की पत्ती को मा जगढ़ जन्नी की जो जलाधारी है उस पर मात्र इसपर्श कराकर शिव शिविलिंग पर आखरी में समर्पित कर देना चाहिए जिससे हमारी मन की जो कामना है वा माद जगत जन्मी देवाधी देव महादेव से उनके कानों में श्रवन करें शम्य पत्र का अग ्जैसे एक बात और अपने स्मर्ण में लीजिएगा शमीत अपूरी के जैसे शिबलिंग जलाधारी और स्थान जब बहुत ज्यादा मात्रा में दरिद्रता होती है बहुत ज्यादा मात्रा में बहुत कश्टमाई जीवन जैसे एक बहन ने पत्तर में लिखा है कि मैं हर्याना साइट से आई हूं उन्होंने पत्तर में लिखा है मेरे को मेरे टिकेट करवाने का भी मेरे पास पैसा नहीं था जिसने लिखा है अगर वो बेटी हो तो खड़ी भी हो सकती कि मेरे पास टिकेट कराने का भी पैसा नहीं था और में मेरे पास में कोई धंदोलत इतनी भी नहीं कि मैं आऊँ मेरे माई के वालों ने मेरी भक्ती को देखकर एक कोई उनके पर परिचित जा रहे थे तो उनका ट जब आपको लगता है कि इतनी दरीद्रता जीवन में है इतना और ऐसा नहीं है मनुष्य के जीवन में बगूत सुख दुख तो चलता रहता है मानव का देह है यह तो चलना है जीवन पर्यान चलना है सुख दुख चलेगा यह शप्यस चलेगा लगे तुमको कि हां और करना चाहूंगा आका मने कि आतका मने कुबरिश्वर धाम आये अपका चित्त है कि छु कुबरिश्वर भाबा के धाम पहुचना मासीवन के तट पर पहुचना सृद्ध पुन्यगर किका कंकड का धर्शन करना है कि 108 शिवालाय का स्मर्ण करना है चिंता मन गणेश और श्री हन्मान फाठक का खेड़ापती सरकार का मन कामिश्वर का दर्शन करना है भूतेश्वर का दर्शन करना है कुबरिश्वर का दर्शन करना है जब तुमारे चित्त ब्रत्ती में यद तुमारे मन में कि दन भी नहीं है पैसा भी नहीं है बहुत दरिद्रता का जीवान है बहुत दुखी जीवान तब बेल पत्र और शमी पत्र का प्रियोग जरूर करकर करके देखना प्रेक्टिकल करने में कुछ नहीं जाता है प्रेक्टिकल करने में क्या जाता है करके देखना उस समय पर जै और प्रवचन में देते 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 महाराश ओंग, देते। महाराँ कि नाली में पड़ा होता Тुम उका वाला पड़ा हो गया उसमें खड़ा होकर का σवर्श, तुम इतनी बड़ी, बड़ी बात कर रहे हैं तुम हैक थाय। में पड़ा गटर में पड़ा महाराच जी को कुरुद नहीं आया समझ थी महाराच जी ने का बैया देख में भी प्रवचन दे रहा हूं मेरा भाई भी प्रवचन दे रहा है में मुझ से समझा रहा हूं कि पीकर लोग नाली में गिरते हैं गटर में गिरते हैं मेरा भाई प् का एक बार जीवन में प्रेक्टिकल करना these प्रेक्टिकल ये जी से आपको कहा कि आपका विश्वास अगर पका है वरोसा अगर डड़ी और श्ँंकर के पर कि अगर आपका विश्वास पक्का है आप साथ दिन या रुखे हुए हो पांच दिन रुखे हुए हो यहां से अपने घर जाओगे निश्शित है वो रुद्राक्ष कहीं से भी आए कैसे भी आए तुमारे पास पहुंच जरू जाए कि निश्शित है और यह कहीं से कैसे किस रूप में आये कहां से आये क्या करें देगा विश्वास लेकर आयो भरोस आए डरता है उस बच्चे ने बोट परिच्छा दी परिच्छा देकर उसने कर में नोकरी का लगाया नोकरी का लगाया विद्दूर विभाग में लगा। विद्दूर भी ब्रन मेरे महादेव को सकता है नी समझ आई होगी तो रिएलवे मिश्वास बदोसा वहosa दढ़ी को हाँ हैं दो चीजे हमारी इसिए महापुरान की कथाकती है एक अपना करना मत भूलो मेहनत करना मत भूलो और दूसरा महाद exponentially विश्वास करना मत भूलो यह शिव महा करें है को कर्म करना मत भूल भूलो मेहनत करो दिल से करो करी मेहनत करी मेरे सीहोर के एक-एक समाज के बंधुओं ने मेहनत करी जो यहां से गया कहीं स्टेशन पर साहू समाज कहीं कोई समाज कहीं कोई समाज बड़े प्रेम से पूड़ी सबजी खिला रही थी कोई पोहा खिला रहा था मैं धन्यवाद दूँगा एक महिला को गर्व से थी उसको तकलीफ हुई तो एक मुस्लिम महिला अपनी स्कूटी पर बिठाकर उसको हास्पिटल तक ले कर गई ये मेरा सीहौर है कि यह मेरा सीहौर है जिसको मैं हमेशा कता रहतां सीहौर मेरी जान है मेरी पहचान इसलिए मैं अपने नाम के आगे सीहौर वाला लिप्ट यह पहचान एक मुस्लिम महिला उस Kendra को ले कर तो हॉस्पिटल चुड़ी आई गर्वस से थी वह इ offenders नगरता है कोई कोई कमाने के उद्देश से कही ना कहीं कारे विगारता परन्तु मेरा महादेव कहीं ना कहीं आकर इनी के रूप में सभालता है वो महादेव शिवत्त्त्व जाने ओ घड़ी कि जब लगे आपको की दरीदरता बहुत है किराया तक नहीं है मैं कैसे जाओंगा कैसे उस महादेव के दर्शन काओं कैसे उसकी चोख़ट पर जाओं कैसे उसको नमन करूं तब उस जगहाँ पर आप एक बेल पत्र जहां से जलाधारी बहती है उधर एक बेल पत्र जहां जलाधारी के ठीक विप्रग्यों इस्थिती में और साथ शमी पत्र मेरे महदेव के के उपर केवल आपके हरदय की बात कहते हुए शमी पर बेल पत्र इस तरह से समर्पित पहले ध्यान रखना पूरा शंगार इसनान पूजन चंदन अक्षत गुलाल अभीर सब हो जाए उसके बात की बात ही है उसके बात की बात एक बेल पत्र इधार एक बेल पत्र इधार और उसके उपर साथ शमी पत्र के पत्य एक एकक करकर चड़ाना पूरे एकट करकर नहीं, एक एक करकर बाबा से बिंती करते हुए. काटों से भरी हुई शमी है, जिसको तुन्य निहाल कर दिया, मेरी जिंदगी भी काटों से कम नहीं है मैं जानती हूं तो मुझे भी निहाल कर देखा तु मुझे भी निहाल कोई खाली ना जाता कोई खाली ना जाता कोई दर से तुम्हारे मैं भी खड़ी हूं नदी बारे को बस्ता हूं मैं भी खड़ा हूं नदी बारे पसारे अपने रगए से लगा लो लगा लो गीदा जा रहा हूं उठा लो उठा लो प्रभु अपने दर से अब तो ना ता दो गिरा जा रहा हूं तेरी कृपा से ये जिन्दगी है बड़ी मुश्किल से मिली है कोरोना में कपके निपट गए होते हैं अगर उसने बचाया ना होता है कोरोना में कबसे निपट गए होते हैं कबसे ना जाने आगी भी दूसरे लगा रहे होते हैं देखने भी कोई नहीं आ रहे होते हैं अकेले मूंडा में आकसी जन लगी होती और सांज भी लंबी खीच रहे होते हैं तब वो याद आया परिवार वालों को सीवर वाला महराश्यू कुराण बाचराएं वाल्यूम तेच कर दो सबने अपनी टीवियों का वाल्यूम बढ़ा दिया कोरोना भी सोच रहा था कहां जाके छुपूं विचार में पड़ा वो भ कोरोना में बाबा के धाम पर शुपूराण चलती रही लोग ऑनलाइन कराते रहे ऑनलाइन